हेलो फ्रेंट्स कैसे आप लोग आई होप आप लोग हेल्दी और हपी होंगे ये मेरा पहला अन्बॉक्सिंग का वीडियो है चलिए देखते हैं फ्लिप कार्ट से हम लोगोंने क्या मंगाया हैं देखते हैं और इसकी पैकिंग को खोलते हैं परस्ट अफॉल हम इसकी पैकिंग को खोलने जा रहे हैं यह देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या लिकलता है 31 एक हाँ से काट रहा हूं बहुत ही हाड है एक हाँ से मोवाइल होड़ किया हूं है देखते हैं कटता है कि नहीं कटता है वाओ फट रहा है देखते हैं अंदर क्या लिकलता है इसके पहली बात एक हाँ से खोला है देखते हैं यह क्या यह बिल आ गया हमाई सामें बिल की इत्ते का है 643 रुपीस का है ओके यह क्या है नोवा का है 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 हैंड ब्लेंडर हमाई पास आया हुआ है वाओ चलिए इसको भी खोलते हैं इसको खोल के देखते हैं एक हाँ से खोल ला हूँ काफी दिक्कत हो रही है चलिए यहां टेप लगा हुआ है टेप को इचाड़ा देता हूं आप यहां पर हैंड ब्लेंडर का डिजाइन बना हुआ है और यह हैंड ब्लेंडर चलिए देखके खोलते हैं क्या निकलता है इसके दर पेकिंग खुल चुकी है इसके अंदर यह प्लेंडर के बाया है हैं यह एक दो क्यूंल कि अ हुआ है चलिए जानाओं यह देखिए हैंड ब्लेंडर लिखला हुआ बिल्कुल Π्लास्टिक में पैक है इसके बाद यह आगे का और जटेबल और यह नीचे इसमें ब्ल cupboard लगा हुआ है इसको नीचे से पैक है एक हांसरे टेप निकलना तिकताब मुश्कित हुच्छा है आज मैंने जाना बट इस प्वाइट इंस्ट इंटरस्टिंग पहली बार में अन्बॉक्सिंग कर रहा हूं आप लोगों पसंद आता है कि नहीं आता है चलिए जानते हैं इसको मैं फिट करने कोशिश कर रहा हूं वह विस सिंगल हैंड ले यह देगे फिट हो गया है आप फिट हो चुका है यह पूरा हैंड ब्लेंडर चलिए आप इसको ब्लेड है जिससे आप मेंगो शेक बना सकते हैं लसी बना सकते हैं और कुछ भी मिक्सिंग करना हैं ग्रांडिंग करना है कुछ भी कर सकते हैं यह बहुत ही कॉंपेक्ट है हर घर में यूज होता है मेरे खासे आप आपके पास भी होगा यह चलिए आप चला के चेक करते है यह मैंने Nova के hand blender की unboxing कर लिया और इसको fit कर लिया है इसको पहले चलाने से पहले सबसे पहले ensure करना है कि यह lock position पे होना चाहिए otherwise यह आपके blade को damage कर सकता है motor खराब हो सकती है जल सकती है चलिए चला के देखते हैं सबसे पहले हमें plug को connect कर दिया है connect कर दिया है मैंने इसके बाद यह प्रेस पुष बटन है पुष बटन पर हम क्लिक करते हैं यह दबाते हैं ज़र से मैंने दबाया यह तो ओमाइगा यह चली नहीं रहा क्या दिक्कत आगए इसमें once again कोई fault आ गया है मैंने plug को चेंज किया one second चला के देखते हैं oh my god मेरा plug ही सही नहीं लगा था यह देखें बहुत ही धमाके दाट तरीके चला है यह sound किता interesting है इसका सबसे पहले चलाने से पहले आपको ensure करना चाहिए यह lock position में होना चाहिए अगर यह आपका unlock position पर आएगा जिससे कि आपका blade damage हो सकता है या फिर तूट भी सकता है काफी high rotation के साथ इसका motor गूमता है आप लोगों ने देखा नुवा का hand blender जिसकी unboxing मैंने की यह मैंने first time की है आपको कैसी लगी आप comment में जरूर बताइए वीडियो अच्छे लगी हो तो like जरू करिए थैंक लाइए वाचिए विडियो तो